नमस्कार, adhyayan adda यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। NCERT class sixth geography का यह सेकंड पार्ट है, जिसमें हम दो चैप्टर्स को आज डिस्कस करेंगे। एक है आपका ग्लोब यानी अक्षांश और देशांतर, और दूसरा है पृथ्वी की गतियां। दोनों ही चैप्टर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, चाहे आपका कोई एक दिवसीय परीक्षा हो या कोई पीसीएस का एग्जाम हो, इस चैप्टर से Geography में क्वेश्चंस हमेशा ही बनते हैं। जिस तरीके से चीज़ों को यहाँ पे मैंने लिखा है, जिस तरीके से NCERT के नोट्स मैंने बनाने की कोशिश की है, आई होप कि आपके सभी एग्जाम्स के लिए ये बिल्कुल इक्वली बेनिफिशियल रहेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं ग्लोब के विषय में, उसके बाद में अक्षांश और देशांतर को समझते हुए आगे बढ़ेंगे। ग्लोब क्या होता है? अगर ग्लोब को अगर हम क्या करें, परिभाषित करें, तो ग्लोब को हम कह सकते हैं कि जैसे हमारी पृथ्वी है, आप जानते हैं पृथ्वी का आकार काफी बड़ा है, तो पृथ्वी को वास्तविक रूप में प्रदर्शित करने के लिए या पृथ्वी का कोई प्रतिरूप बनाने के लिए एक जिस इक्विपमेंट की सहायता ली जाती है, जिस चीज की सहायता ली जाती है, उसको हम ग्लोब कह सकते हैं। तो ग्लोब क्या है? ग्लोब वास्तविक में पृथ्वी का लघु रूप में यानी छोटे रूप में एक वास्तविक रूप से बनाया हुआ क्या है, प्रतिरूप है। पृथ्वी का ही क्या है, प्रतिरूप है, जिसको हम ग्लोब के नाम से जानते हैं। और ग्लोब पर जितनी सारी चीजों को दिखाया जाता है, जैसे सभी सारे जितने भी देश हैं उनको प्रदर्शित किया जाता है, महाद्वीपों को प्रदर्शित किया जाता है, महासागरों को प्रदर्शित किया जाता है, तो जितनी भी चीजों को ग्लोब पर डिनोट किया जाता है, जितनी भी चीजों को ग्लोब पर दर्शाया जाता है, चाहे वो देश हो, चाहे वो महाद्वीप हो, चाहे वो महासागर हो, उन सभी को उनके वास्तविक जो आकार है, यानी जिन देशों का जो वास्तविक आप आकार की बात करें या फिर महाद्वीपों के वास्तविक आकार की बात करें या महासागरों के वास्तविक आकार की बात करें, तो उनके वास्तविक आकार के आनुपातिक रूप में उनको ग्लोब पर दिखाया जाता है, जिससे कि उनको समझने में, उनके आकार को, उनके विस्तार को समझने में किसी भी प्रकार की कोई समस्या उत्पन्न ना हो। यानी पृथ्वी को वास्तविक रूप में समझने के लिए हम किसकी सहायता लेते हैं, ग्लोब की सहायता लेते हैं। अब जैसे आपने ग्लोब, ग्लोब तो देखा ही होगा, आप हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों के घर पे भी ग्लोब होगा, स्कूल में, कॉलेज में आपने ग्लोब देखा होगा। तो ग्लोब को जब हम देखते हैं तो कुछ इस तरीके की आकृति हमारे सामने नजर आती है। ठीक है, मैं थोड़ा सा आपको समझाने के लिए बनाने की कोशिश कर रहा हूं इस तरीके से। ठीक है, इस तरीके से ग्लोब आपको नजर आता है, यानी थोड़ा सा झुका हुआ आपको दिखाई देता है, क्योंकि वास्तविक रूप में जो हमारी पृथ्वी है वो भी अपने अक्ष पर जो है झुकी हुई है। ठीक है, जिस तरीके से पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है, उसी तरीके से जब आप ग्लोब मार्केट से खरीद करके लाते हैं तो वो भी आपको अपने एक्सिस पर थोड़ा सा झुका हुआ प्रतीत होता है।
ठीक है। अब जैसे मार्केट से हम जो ग्लोब खरीद करके लाते हैं, आप देखे होंगे उसमें एक आ, कह सकते हैं उसको बैलेंस करने के लिए एक लाइन होती है। ये वास्तविक लाइन पृथ्वी पर नहीं होती है। पृथ्वी की अगर पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये काल्पनिक रेखा होती है, ठीक है, जो पृथ्वी को झुकाए रखती है। पृथ्वी को झुकाए रखती है, यानी पृथ्वी का झुकाव है अपने अक्ष पर, तो वास्तव में पृथ्वी में होकर के कोई रेखा नहीं है, लेकिन उसको हम काल्पनिक रेखा कह सकते हैं। ग्लोब में ये जो रेखा होती है इसको सुई भी कह सकते हैं, और इसी की वजह से जो पृथ्वी है, मैं प्रतिरूप की बात कर रहा हूं, ग्लोब की बात कर रहा हूं, तो इसी सुई की वजह से या इसी एक्सिस की वजह से या किसी अक्ष की वजह से ही पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई प्रतीत होती है, ठीक है। तो जो सुई होती है जिसकी वजह से पृथ्वी को झुका हुआ दिखाया जाता है, ठीक है, ये पृथ्वी के जो दो पॉइंट हैं, जैसे यहां पर आप देखें पृथ्वी के जो दो पॉइंट हैं, ठीक है, इस तरीके से मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूं ताकि आपको वास्तविक रूप में पृथ्वी झुकी हुई दिखाई दे। तो ये जो होता है आपका यहाँ नॉर्थ पोल होता है, ये आपका जो होता है साउथ पोल होता है, यानी ये उत्तरी ध्रुव है, ये दक्षिणी ध्रुव है, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ से इमेजिन कर पा रहे होंगे कि ये जो उत्तरी ध्रुव है यानी नॉर्थ पोल और नीचे ये है आपका साउथ पोल, यानी उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाने वाली जो काल्पनिक रेखा होती है, समझने की कोशिश कीजिए, शब्दों को समझने का प्रयास कीजिए। उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को यानी पृथ्वी के नॉर्थ पोल और साउथ पोल को मिलाने वाली जो इमेजिनेशरी या इमेजिनरी लाइन होती है, काल्पनिक रेखा होती है, उसको क्या कहा जाता है? उसको अक्ष कहा जाता है। तो यहां से हम कह सकते हैं ग्लोब पर वे दो बिंदु जिनसे सुई गुजरती है, जिनसे अक्ष गुजरती है, वो क्या है? उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव है, ठीक है। आगे देखते हैं, एक अन्य काल्पनिक रेखा भी ग्लोब को दो बराबर भागों में बांटती है। एक और काल्पनिक रेखा है जिसके द्वारा पूरी पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित किया जाता है। इसको क्या कहा जाता है? विषुवत वृत्त, ठीक है। अब विषुवत वृत्त क्या है? इस आ, जो आकृति आपको दिखाई दे रही है यहाँ पर, इसकी सहायता से इसको आसानी से आप समझ सकते हैं। जैसे ये पृथ्वी का एक प्रतिरूप आपको नजर आ रहा है, ठीक है। तो पृथ्वी पर दाएं से बाएं या बाएं से दाएं जो रेखाएं आपको नजर आती हैं, देखिए जिस तरीके से मैं यहाँ पर अंडरलाइन कर रहा हूँ, ये वाला, ये वाली रेखा, ये वाली रेखा, ये दरअसल अक्षांश रेखाएं होती हैं जिनको हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। और वह अक्षांश रेखा जो पृथ्वी को बिल्कुल आ, कह सकते हैं दो बराबर पार्ट्स में डिवाइड करती है, या हम ऐसे कहें कि पृथ्वी के बिल्कुल बीचों बीच से होकर के गुजरती है, उसको हम जीरो डिग्री अक्षांश, ठीक है। अभी इसके बारे में हम आगे इसी वीडियो में बड़े विस्तार से डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि मैंने NCERT में चेंज नहीं किया है। जिस तरीके से NCERT का जो वास्तविक रूप है, NCERT जिस तरीके से लिखी हुई है, उसी तरीके से मैं आपको इसको बिल्कुल प्रदर्शित करने की कोशिश कर रहा हूं, इसका जो वास्तविक मूल्य है इसको मैं चेंज नहीं करने की कोशिश कर रहा हूं। तो जिस तरीके से क्रम जो दिया गया है NCERT में उसी को मैं आपको बिल्कुल एज इट इज रूप में बताने की कोशिश कर रहा हूं। तो पृथ्वी को बीचों बीच से होकर के, यानी पृथ्वी के बिल्कुल बीचों बीच से होकर के गुजरने वाली जो लाइन होती है उसको जीरो डिग्री अक्षांश या विषुवत रेखा कहा जाता है। और जितनी भी अक्षांश रेखाएं हैं ये अपने आप में क्या हैं, वृत्त हैं, ठीक है, क्योंकि ये पृथ्वी के बिल्कुल चारों, देखो यहाँ से आप बिल्कुल इसको समझ सकते हैं, चाहे ये रेखा हो गई, ठीक है, ये बिल्कुल पृथ्वी के चारों ओर वृत्त के रूप में विद्यमान रहती है, या ये रेखा हो गई, और जो बीच में आपको डॉट डॉट दिखाई दे रही है, आपके पास अगर NCERT की बुक होगी तो उसमें आप देख पाएंगे, ये जो पृथ्वी के बीचों बीच से होकर के ये जो वृत्त गुजरता है इसको हम विषुवत वृत्त या जीरो डिग्री अक्षांश जो होती है उसको विषुवत रेखा, ठीक है, इसको हम कह सकते हैं। विषुवत रेखाओं को समानांतर रेखाएं भी कहा जाता है। तो ये काल्पनिक रेखा जो ग्लोब को दो बराबर भागों में बांटती है, इसको हम विषुवत वृत्त कहते हैं। और अगर इस तरीके से भी आपकी समझ में नहीं आए तो मैं आपको बिल्कुल सामान्य तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ। ये पृथ्वी है, जीरो डिग्री जो लाइन होती है वो बिल्कुल पृथ्वी के बीचों बीच से गुजरती है, जीरो डिग्री अक्षांश, ठीक है। ग्लोब पर बाएं से दाएं जो वृत्त खींचे जाते हैं या जो रेखाएं खींची जाती हैं उनको क्या कहते हैं, विषुवत जो है जो बीचों बीच से होकर के जाती है उसको विषुवत वृत्त भी कह सकते हैं। जीरो डिग्री अक्षांश है तो इसको जीरो डिग्री अक्षांश रेखा भी कह सकते हैं, ठीक है। ये पृथ्वी को बिल्कुल बराबर दो भागों में बांटती है। इसका जो ऊपर वाला भाग होता है उसको हम कह सकते हैं उत्तरी गोलार्ध, और नीचे वाला जो पार्ट होता है उसको हम कह सकते हैं दक्षिणी गोलार्ध, ठीक है। दो बराबर गोलार्धों में इसको विभाजित किया जाता है। किसके द्वारा विभाजित किया जाता है? विषुवत वृत्त के द्वारा या जीरो डिग्री अक्षांश रेखा के द्वारा, ठीक है। आगे देखते हैं, विषुवत वृत्त से ध्रुवों तक सभी समानांतर जो वृत्त होते हैं उनको हम अक्षांश रेखाएं कहते हैं। इसी के बारे में मैं आपको बता रहा था, फिर दोबारा से समझिए। विषुवत वृत्त से लेकर के ध्रुवों तक, ठीक है। अब यहां से आप देखेंगे ये विषुवत वृत्त है, ठीक है, और इससे ध्रुवों तक, अब ध्रुव ऊपर भी है आपका, ध्रुव आपका विषुवत वृत्त से नीचे भी है। विषुवत वृत्त से ऊपर की तरफ जाएंगे तो आप उत्तरी ध्रुव की ओर बढ़ेंगे, विषुवत वृत्त से नीचे की तरफ आप जाएंगे तो दक्षिणी ध्रुव की ओर बढ़ेंगे। जितनी भी रेखाएं हैं, ठीक है, या जितनी भी वृत्त हैं, मैंने आपको बताया था जो अक्षांश रेखाएं होती हैं वो पृथ्वी के चारों ओर वृत्त के रूप में विद्यमान रहती हैं। ये काल्पनिक रेखाएं हैं, वास्तविक रूप में पृथ्वी पर नहीं है, लेकिन समझने की दृष्टि से इनको हम जो है ग्लोब पर प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। तो विषुवत वृत्त से ध्रुवों तक जितनी भी समानांतर वृत्त हैं, जितने भी समानांतर वृत्त हैं, देखिए यहाँ पे ऊपर वाला पार्ट आपको दिखाई दे रहा होगा, ये जो दिख रहा है ना, अब ऐसे ही ये सारे वृत्त हैं, क्योंकि यहाँ पर डायग्राम में इनको, इनकी जो सारी विमाएं हैं इनको प्रदर्शित नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो ये वृत्त हैं और ये वृत्त कैसे हैं, एक दूसरे के समानांतर हैं, बिल्कुल एक दूसरे के समानांतर हैं। विषुवत वृत्त जो है ये सबसे बड़ा वृत्त इसको आप कह सकते हैं। और विषुवत वृत्त से जब हम ध्रुवों की ओर चलते हैं, ध्यान से देखिएगा अब मैं क्या कह रहा हूं कि विषुवत वृत्त से जब हम ध्रुवों की ओर चलते हैं तो ये जो वृत्त हैं या अक्षांश हैं इनकी दूरी जो है वो घटती चली जाती है, ठीक है। अब जैसे देखेंगे विषुवत वृत्त है क्योंकि ये पृथ्वी के बीचों बीच से है तो ये सबसे बड़ा वृत्त होगा। इससे ऊपर चलेंगे तो इसकी जो है आ, कह सकते हैं जो लंबाई है वो और कम हो जाएगी, इससे थोड़ा और ऊपर चलेंगे तो और कम होगी, फिर इससे थोड़ा और ऊपर चलेंगे तो फिर कम हो जाएगी, और यहाँ देखेंगे आप ये जो है ये और कम हो जाएगा, ठीक है। तो विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर जब हम बढ़ते हैं तो जो समानांतर वृत्त हैं ये छोटे होते चले जाते हैं, ठीक है। विषुवत वृत्त इसको हम जीरो डिग्री अक्षांश भी कहते हैं, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, जहां विषुवत वृत्त की बात की जा रही है वहां पर आप ये समझ सकते हैं कि जीरो डिग्री अक्षांश की बात हो रही है। विषुवत वृत्त से दोनों तरफ ध्रुवों के बीच की दूरी जो होती है वो पृथ्वी के पूरे वृत्त का एक चौथाई होती है। इस चीज को आप समझिएगा, ठीक है। अब जैसे मैंने यहाँ पर इस तरीके से मैंने ग्लोब बनाया, ठीक है, इस तरीके से मैंने ग्लोब को बनाने की कोशिश की है। अब विषुवत वृत्त कहाँ है सर आपका? विषुवत वृत्त ये हो गया आपका बीचों बीच में, ठीक है, जीरो डिग्री अक्षांश, ये आपका जीरो डिग्री अक्षांश हो गया। अब विषुवत वृत्त से दोनों तरफ, चाहे आप ऊपर की तरफ चलें चाहे आप नीचे की तरफ चलें, तो विषुवत वृत्त से दोनों तरफ ध्रुवों के बीच की जो दूरी होती है वो पृथ्वी के पूरे वृत्त का एक चौथाई होती है, ठीक है। विषुवत वृत्त से ऊपर की तरफ चलेंगे या फिर हम नीचे की तरफ चलेंगे तो पृथ्वी का जो संपूर्ण वृत्त है, अब जानते हैं वृत्त जो होता है पूरा, उसकी जो अगर डिग्री निकाली जाए तो कितनी होती है, 360 डिग्री, ठीक है। और इसको बिल्कुल डीप में समझने की कोशिश करते हैं। जैसे ये देखिए, ठीक है, मैं इस तरीके से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये चार चतुर्थांश आपको नजर आ रहे हैं। अगर हर चतुर्थांश को देखें तो ये कितने डिग्री को डिनोट करता है। एक चतुर्थांश 90 डिग्री को प्रदर्शित करेगा, ऐसे ही दूसरा चतुर्थांश भी 90 डिग्री को प्रदर्शित करेगा, तीसरा चतुर्थांश भी 90 डिग्री को, और चौथा चतुर्थांश भी 90 डिग्री को प्रदर्शित करेगा, ठीक है। इन सभी चतुर्थांशों को मैं एक वृत्त के रूप में आपको दिखाने की कोशिश करूं तो एक वृत्त बनेगा। तो 90 डिग्री, 90 डिग्री, 90 डिग्री, 90 डिग्री, चारों 90 डिग्री को जब हम ऐड करेंगे तो 360 डिग्री हो जाएगा, ठीक है, जो कि पूरे वृत्त को प्रदर्शित करेगा। तो ये पृथ्वी का संपूर्ण वृत्त है जो 360 डिग्री का होता है। अगर हम विषुवत रेखा से, ये बीच वाली जो रेखा है विषुवत रेखा है, विषुवत रेखा से चाहे हम नॉर्थ पोल की ओर चलें, ठीक है, चाहे हम साउथ पोल की चलें, यानी जनरली हम कह सकते हैं कि विषुवत वृत्त से दोनों ध्रुवों के बीच की दूरी, ठीक है, पृथ्वी के संपूर्ण वृत्त का एक बट्टे चार होती है, यानी 90 डिग्री होती है, ठीक है। अब यहाँ पर एक समझने की बात यह है कि 90 डिग्री नॉर्थ अक्षांश जो होता है, 90 डिग्री नॉर्थ अक्षांश जो होता है उसको हम उत्तरी ध्रुव कहते हैं, ठीक है, उत्तरी ध्रुव कहते हैं। यहाँ देखिए मैंने आपको बताया था ये विषुवत वृत्त हो गया आपका, ठीक है, फिर ऐसे ही करके और भी समानांतर वृत्त होंगे, तो यहाँ पर एक पॉइंट होगा, एक पार्टिकुलर पॉइंट होगा, ये वृत्त नहीं होगा, ठीक है। 90 डिग्री एक पॉइंट होता है, 90 डिग्री एक वृत्त नहीं कह सकते हैं 90 डिग्री को आप, 90 डिग्री है एक पॉइंट, और ये पॉइंट है, ये पॉइंट को नाम दिया जाता है उत्तरी ध्रुव, अगर नॉर्थ की तरफ बात करें तो। ऐसे ही साउथ की तरफ चलेंगे तो यहाँ पे भी एक पार्टिकुलर पॉइंट होगा, वो भी 90 डिग्री पे होगा, लेकिन इसका जो आ, कह सकते हैं डायरेक्शन अलग है, ये नॉर्थ की तरफ है और ये किसकी तरफ है, ये साउथ की तरफ है। तो ये जो 90 डिग्री पॉइंट होगा, पार्टिकुलर पॉइंट, इसको हम कहेंगे उत्तरी ध्रुव, और 90 डिग्री साउथ में जो पार्टिकुलर पॉइंट होगा उसको बोलेंगे हम दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। तो 90 डिग्री नॉर्थ अक्षांश को हम कहते हैं उत्तरी ध्रुव और 90 डिग्री दक्षिणी अक्षांश को हम कहते हैं दक्षिणी ध्रुव। अब यहाँ पर देखेंगे इसका जो कह सकते हैं पॉइंट पार्टिकुलर एक ही है, सिर्फ उसकी डायरेक्शन अलग-अलग है। कभी-कभी NCERT के एग्जाम्पल से उठा करके सीधे प्रश्न आपसे पूछ लिया जाता है। तो NCERT में ही एक एग्जाम्पल दिया है, जैसे महाराष्ट्र में एक स्थान है चंद्रपुर, और दक्षिण अमेरिका के ब्राजील में एक स्थान है बेलो होरिजोंटे, ठीक है, बेलो होरिजेंटे। ये NCERT का एग्जाम्पल है। और विशेष रूप से जब आप NCERT पढ़ रहे हैं तो एक चीज अपने दिमाग में बिल्कुल फिक्स करके रखें कि जो भी NCERT के एग्जाम्पल्स हैं उनको अपने दिमाग में बिल्कुल आपको सेव करके रखना है, क्योंकि डायरेक्टली NCERT के एग्जाम्पल से कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो यहाँ पर इसी चीज को डिफाइन करने के लिए, इसी चीज को और अच्छी तरीके से समझाने के लिए ये एग्जाम्पल दिया गया है कि महाराष्ट्र का एक स्थान है चंद्रपुर और दक्षिणी अमेरिका के ब्राजील में एक स्थान है बेलो होरिजेंटो। ये दोनों ही स्थान बिल्कुल एक ही पर्टिकुलर पॉइंट पर हैं, यानी 20 डिग्री पर हैं, लेकिन जो चंद्रपुर है ये 20 डिग्री नॉर्थ पर है और बेलो होरिजेंटे जो है ये 20 डिग्री साउथ पर है, ठीक है। ये विषुवत वृत्त के उत्तर में है और ये विषुवत वृत्त के कहाँ पे है, दक्षिण में है, लेकिन है एक ही पर्टिकुलर पॉइंट पर 20 डिग्री पर, लेकिन 20 डिग्री नॉर्थ में चंद्रपुर है और 20 डिग्री साउथ में बेलो होरिजोंटे है, ठीक है। तो प्रश्न यहाँ से पूछा जा सकता है, इस तरीके से भी पूछ लिया जा सकता है कि जैसे आपको पेयर दे दिए जाएं स्थानों के, जैसे एक स्थान एक पेयर आपको दे दिया जाए चंद्रपुर और बेलो होरिजेंटे का, ऐसे ही करके आपको दो दो स्थानों के पेयर दे दिए जाएं और आपसे पूछा जाए कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा एक ही आ, कह सकते हैं पार्टिकुलर पॉइंट पर स्थित है, तो आप यहाँ से आपको एग्जाम्पल पता होगा तो इसका आस, आसानी से आप आंसर जो है वो दे सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये चीज़ जो है आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझनी है, और क्योंकि जब भी आप Geography पढ़ेंगे, आगे और भी समझने की चीज़ों की तरफ बढ़ेंगे, तो ये चीज़ें आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी। महत्वपूर्ण अक्षांश और ताप कटिबंधों को समझते हैं कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण अक्षांश हैं या कौन-कौन सी महत्वपूर्ण रेखाएं हैं पृथ्वी पर जो हमें याद रखनी है और जहां से डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अभी हमने विषुवत रेखा के बारे में बात करी। विषुवत रेखा जीरो डिग्री अक्षांश जिसको हम कह सकते हैं, ये पृथ्वी को बिल्कुल बराबर दो भागों में बांटती। यहाँ भी आप देखिएगा, ये बीच में जो आपको लाइन दिखाई दे रही है ये जीरो डिग्री अक्षांश है, इसको विषुवत रेखा भी आ, कहा जाता है। ये पृथ्वी को बिल्कुल बराबर दो भागों में बांटती है। एक है आपका उत्तरी गोलार्ध, यहाँ से ये जो पूरा पोर्शन है ये उत्तरी गोलार्ध है, और विषुवत रेखा के दक्षिण वाला जो भाग है ये पूरा दक्षिणी गोलार्ध है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब इसके बाद में और कौन-कौन सी ऐसी रेखाएं हैं और कौन-कौन से ऐसी अक्षांश हैं जो आपको याद रखनी है। अब जीरो डिग्री तो आपको समझ में आ ही गया होगा, बिल्कुल पृथ्वी के बीचों बीच से गुजरने वाली जो अक्षांश रेखा होती है उसको विषुवत रेखा कहते हैं। इससे जब हम उत्तरी ध्रुव की तरफ बढ़ते हैं, ऊपर की तरफ बढ़ते हैं, तो एक लाइन आपको यहाँ पे दिखाई देती है, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, इसको कहते हैं हम कर्क रेखा। ठीक है, डायरेक्टली प्रश्न पूछा जाता है, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को किस नाम से पुकारा जाता है, क्या कहा जाता है उसको, तो कर्क रेखा कहा जाता है। अब साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश से थोड़ा और ऊपर की तरफ, नॉर्थ की तरफ चलते हैं तो यहाँ आता है आपका साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश, इसको कहते हैं हम आर्कटिक वृत्त। क्या कहते हैं इसको हम? आर्कटिक वृत्त। ऐसे ही जीरो डिग्री अक्षांश से दक्षिण की तरफ चलते हैं, सेम पॉइंट है, देखिए साढ़े तेईस डिग्री यहाँ था, साढ़े तेईस डिग्री यहाँ पे है, सिर्फ डायरेक्शन चेंज है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है। ठीक है, तो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को हम कर्क रेखा कहते हैं और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को हम मकर रेखा के नाम से जानते हैं। इसी तरीके से देखिए ऊपर भी जो पॉइंट था वो साढ़े छियासठ डिग्री था, नीचे भी एक पॉइंट है साढ़े छियासठ डिग्री, लेकिन डायरेक्शन चेंज है। ऊपर जो साढ़े छियासठ डिग्री नॉर्थ है उसको हम आर्कटिक वृत्त कहते हैं और नीचे जो साढ़े छियासठ डिग्री साउथ है उसको हम अंटार्कटिक वृत्त के नाम से जानते हैं।
अब यहाँ से एक और चीज समझिए, आपने कभी-कभी पढ़ा होगा शीतोष्ण कटिबंध, ठीक है, उष्ण कटिबंध, शीत कटिबंध, ये क्या होते हैं इनको समझिए। बड़ी सामान्य सी चीजें हैं, इसको समझने में कोई दिक्कत वाली बात आपको नहीं होगी, ठीक है। थ्योरी हम बाद में पढ़ लेंगे, इसी डायग्राम से आपको इस तरीके से समझ में आ जाएगा, फिर आप कभी भी उष्ण कटिबंध को नहीं भूलेंगे, कभी भी आप शीतोष्ण कटिबंध को नहीं भूलेंगे, ठीक है। तो आप जानते हैं कि ध्रुवों, जो ध्रुव हैं पृथ्वी पर, जो ध्रुव हैं, चाहे वो उत्तरी ध्रुव हो चाहे वो दक्षिणी ध्रुव हो, ध्रुवों पर आपको पता होगा छह महीने का दिन छह महीने की रात होती है। ये आगे हम और डिस्कस करेंगे जब हम पृथ्वी की गतियों को पढ़ेंगे। तो जैसे आप देखेंगे ये जो विषुवत रेखा है जीरो डिग्री अक्षांश, इस पर वर्ष भर सूर्य की जो किरणें होती हैं वो डायरेक्टली पड़ती हैं, बिल्कुल सीधी पैरेलल पड़ती हैं जीरो डिग्री अक्षांश की विषुवत रेखा के। और यही कारण है कि विषुवत रेखा के दोनों तरफ आप देखेंगे, यानी जीरो डिग्री अक्षांश से साढ़े तेईस डिग्री साउथ की तरफ चलें या साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ की तरफ चलें, ये जो पूरा पोर्शन है, ठीक है, मैंने इसको डार्क कर दिया है, ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ से लेकर के, ध्यान से समझिएगा, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ से लेकर के साढ़े तेईस डिग्री साउथ के बीच का जो भाग है, इसके बीच में आपकी विषुवत रेखा पड़ती है। विषुवत रेखा पर वर्ष भर सूर्य की किरणें जो है लंबवत पड़ती हैं, इस वजह से इस भाग में बहुत ज्यादा गर्मी रहती है, बहुत ज्यादा जो है आ, कह सकते हैं टेम्परेचर रहता है, बहुत ज्यादा जो है गर्म मौसम रहता है। तो जीरो डिग्री अक्षांश यानी विषुवत रेखा के दोनों तरफ साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ की तरफ चलें जीरो डिग्री से, या जीरो डिग्री से साढ़े तेईस डिग्री साउथ की तरफ चलें, ये पूरा भाग जो है ये उष्ण कटिबंध के नाम से जाना जाता है, गर्म कटिबंध के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अब यहां से आप देखेंगे साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश और साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच का जो भाग है, अब इधर से देखेंगे साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश से सटा हुआ हिस्सा है, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश के आसपास गर्मी पड़ती है और साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश के आसपास सर्दी पड़ती है, सर्दी ज्यादा रहती है क्योंकि ध्रुवों के नजदीक है। तो इधर देखेंगे इसका जो आ, कह सकते हैं एक पॉइंट है जो गर्मी वाले एरिया के पास है, एक पॉइंट है जो ठंड वाले एरिया के पास है, यानी यहाँ पर दोनों तरह का मिला-जुला मौसम आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर शीत भी रहता है, यहाँ पर उष्ण भी रहता है। शीतोष्ण इसको क्यों कहा जाता है? शीतोष्ण, शीत और उष्ण, शीत प्लस उष्ण, ठंडा प्लस गर्म, ठीक है, समझ पा रहे हैं। शीतोष्ण का मतलब है ठंडा प्लस गर्म, ठीक है, शीत भी है उष्ण भी है, क्योंकि दोनों चीजों के जो है ये निकटवर्ती है। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश के आसपास गर्मी रहती है, साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश के आसपास सर्दी रहती है, दोनों के बीच का जो पोर्शन होगा ये शीतोष्ण हो जाता है, ठीक है। और ऊपर वाला जो भाग है साढ़े छियासठ डिग्री नॉर्थ से लेकर के जो ऊपर वाला भाग है ये उत्तरी ध्रुव में आ जाता है, पूरा उत्तरी शीत कटिबंध आ जाता है, क्योंकि यहाँ पर तो ठंड रहती है तो इसको उत्तरी शीत कट कटिबंध जो है हम कहते हैं। इसी तरीके से नीचे की तरफ देखेंगे तो साढ़े तेईस डिग्री साउथ जो है, दक्षिणी अक्षांश जो है, मकर रेखा जो है, ये क्योंकि इसका निकटवर्ती हिस्सा जो है उष्णकटिबंध में आता है और इससे आगे की तरफ जब हम चलते हैं नीचे की तरफ साढ़े छियासठ डिग्री साउथ की तरफ चलते हैं तो इसका जो निकटवर्ती हिस्सा है ये साउथ पोल के नज़दीक है, तो यहाँ पर भी मिला जुला ठंडा और गर्म मौसम रहता है, तो इसको भी शीतोष्ण कटिबंध कहते हैं। तो शीतोष्ण कटिबंध कितने पाए जाते हैं? दो शीतोष्ण कटिबंध पाए जाते हैं पृथ्वी पर। एक को हम कह सकते हैं जो विषुवत रेखा से ऊपर की तरफ है उसको हम कह सकते हैं उत्तरी शीतोष्ण कटिबंध, और नीचे की तरफ है उसको बोल सकते हैं हम दक्षिणी शीतोष्ण कटिबंध, ठीक है। और नीचे की तरफ आप जानते हैं ध्रुवों वाला ये उत्तरी शीत कटिबंध है और ये नीचे दक्षिणी शीत कटिबंध है, ठीक है। तो कटिबंध आपको आ, मैं उम्मीद करता हूं समझ में आ गए होंगे। अब इसके बाद में बात करते हैं देशांतर क्या है। प्रशांत महासागर में स्थित टोंगा द्वीप, ठीक है, टोंगा द्वीप। ये मैं चीज़ों को क्यों यहाँ पे लिख रहा हूँ, क्योंकि कभी-कभी NCERT से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। टोंगा द्वीप कहाँ है? प्रशांत महासागर में, आप याद रखेंगे यहाँ से। तो प्रशांत महासागर में स्थित टोंगा द्वीप और हिंद महासागर में स्थित मॉरिशस द्वीप, मॉरिशस हिंद महासागर में है, टोंगा द्वीप प्रशांत महासागर में है। ये दोनों ही जो द्वीप हैं ये एक ही अक्षांश पर हैं, ठीक है, 20 डिग्री साउथ अक्षांश पर स्थित हैं। लेकिन इनकी सही स्थिति को जानने के लिए हमको सबसे पहले क्या पता करना होगा कि उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से जो संदर्भ रेखा जोड़ती है, ठीक है, वो संदर्भ रेखा से इन पॉइंट्स की पूर्व या पश्चिम की ओर दूरी कितनी है, ये हमको जानना होगा सबसे पहले। तो ये जो संदर्भ रेखाएं हैं यही देशांतरीय याम्योत्तर या देशांतरीय रेखाएं कहलाती हैं। देशांतर रेखाएं जो होती हैं ग्लोब पर अगर इसको हम देखें, अभी हमने अक्षांश रेखाएं पढ़ी थी, अक्षांश रेखाएं इस तरीके से खींची जाती हैं, ठीक है, बाएं से दाएं, और ये एक वृत्त के रूप में होती हैं। ये चीज भी एक पॉइंट भी हम क्लियर कर चुके हैं। ये जो होती हैं अक्षांश रेखाएं जो होती हैं ये किसके रूप में होती हैं सर? ये वृत्त के रूप में होती हैं, ठीक है। अक्षांश रेखाएं जो होती हैं ये वृत्त के रूप में होती हैं। अब देशांतर रेखाएं जो होती हैं वो उत्तर से दक्षिण की ओर खींची जाती हैं, ठीक है, मैंने यहाँ पर समझाने के लिए भी आपको बताया है। देशांतर रेखाएं जो होती हैं वो उत्तर से दक्षिण की ओर इस तरीके से खींची जाती हैं। और यहाँ पर समझने की बात यह है कि जो अक्षांश रेखाएं होती हैं वो ग्लोब पर एक वृत्त का निर्माण करती हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अक्षांश रेखाएं जो होती हैं वो वृत्त पर, ग्लोब पर एक वृत्त का निर्माण करती हैं और देशांतर रेखाएं जो होती हैं वो ग्लोब पर अर्धवृत्त बनाती हैं। क्या बनाती हैं? अर्धवृत्त बनाती हैं। जैसे जैसे ध्रुवों की ओर बढ़ते हैं, जैसे जैसे हम ध्रुवों की ओर बढ़ते हैं तो इनके बीच की दूरी कम हो जाती है, ठीक है। यहाँ से आप देख पा रहे होंगे, इसका छोटा सा पोर्शन मैं निकाल के बता रहा हूँ। देखियो यहाँ से ये जो लाइन जा रही है और इसकी बगल से एक और लाइन जा रही है, तो नीचे की तरफ देख पा रहे होंगे आप सभी लाइनों में जो डिस्टेंस है वो दूर है, लेकिन जैसे जैसे हम ध्रुवों की ओर बढ़ रहे हैं तो ध्रुवों पर सारी देशांतर रेखाएं एक ही पार्टिकुलर पॉइंट पर आके मिल रही हैं।
ध्रुवों पर सारी देशांतर रेखाएं पार्टिकुलर एक ही पॉइंट पर आकर के मिल रही हैं। तो यहाँ से हम आसानी से यह कह सकते हैं कि ध्रुवों की ओर जैसे जैसे देशांतर रेखाएं बढ़ती हैं तो उनके बीच की जो डिस्टेंस है वो कम होती चली जाती है और ध्रुवों पर इनके बीच की दूरी शून्य हो जाती है। शून्य कैसे हो जाती है? फिर दोबारा से इस चित्र को ध्यान से देखिए। ध्रुवों पर सारी देशांतर रेखाएं एक ही पॉइंट पर मिलती हैं, चाहे वो नॉर्थ पोल की बात करें, चाहे हम नीचे की तरफ साउथ पोल की बात करें। ध्रुवों पर जैसे ही देशांतर रेखाओं का मिलान होता है तो वो एक ही आ, कह सकते हैं पार्टिकुलर पॉइंट पर होता है। जब एक ही पॉइंट पर सारी रेखाएं मिल रही हैं तो इसका मतलब है उनके बीच की दूरी ध्रुवों पर क्या है, जीरो है, शून्य है। तो ये छोटे-छोटे पॉइंट हैं, इनको याद रखेंगे। देशांतर जो है वो वृत्त नहीं बनाते हैं, अर्धवृत्त बनाते हैं। ध्रुवों की ओर देशांतरों के बीच की दूरी जो होती है वो कम हो जाती है और ध्रुवों पर पहुंचते ही शून्य हो जाती है। जैसे एक अंतर और देखें, अक्षांश रेखाएं जो होती हैं उनकी लंबाई जो होती है वो समान नहीं होती है, ठीक है। अक्षांश रेखाओं की लंबाई समान नहीं होती, मैंने आपको बताया था, फिर एक बार बता रहा हूं, फिर समझिए। ये जो सबसे बीच से होकर के जाएगी ये सबसे बड़ी इसकी लंबाई होगी। विषुवत वृत्त जो है ये सबसे बड़ा होगा। इससे ऊपर की तरफ चलें या फिर हम नीचे की तरफ चलें, चाहे हम उत्तरी ध्रुव की तरफ चलें चाहे हम दक्षिणी ध्रुव की तरफ चलें, जो वृत्त हैं इनका आकार छोटा होता चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपको पता चलता है जो अक्षांश होते हैं उनकी लंबाई समान नहीं होती है, देशांतरों की लंबाई समान होती है, ठीक है। देशांतर जो होते हैं वो समान होते हैं। जो देशांतर हैं इनको मुख्य संख्याओं में व्यक्त करना कठिन था, तो इनके लिए क्या किया गया, सुविधा के लिए ग्रीनविच वेधशाला से गुजरने वाली जो याम्योत्तर है उसको प्रमुख याम्योत्तर माना गया, जीरो डिग्री देशांतर इसको आ, कहा गया, ठीक है। क्योंकि देशांतरों को मुख्य संख्याओं में प्रदर्शित करना कठिन था और इसी के लिए क्या किया गया, ग्रीनविच वेधशाला से गुजरने वाली जो प्रमुख याम्योत्तर है, ग्रीनविच वेधशाला से जो याम्योत्तर गुजरती है उसको सबसे प्रमुख याम्योत्तर माना गया और उसको नाम दिया गया जीरो डिग्री देशांतर, ठीक है। अब यहां से हम जीरो डिग्री देशांतर से हम क्या करते हैं, 180 डिग्री पूर्व या 180 डिग्री पश्चिम तक गणना करते हैं। जीरो डिग्री देशांतर से हम क्या करते हैं, जब भी हम कैलकुलेशन करते हैं, जब भी हम गणना करते हैं तो 180 डिग्री पूर्व और 180 डिग्री पश्चिम तक गणना करते हैं। अक्षांश रेखाओं की जब हम गणना करते थे तो नॉर्थ और साउथ में करते थे। ध्यान से देखिएगा, फिर दोबारा से समझाने की कोशिश करता हूं कि जब हम अक्षांश रेखाओं की गणना करते थे तो अक्षांश रेखाएं, क्योंकि जो सबसे प्रमुख अक्षांश रेखा होती है, जीरो डिग्री अक्षांश रेखा होती है, वो पृथ्वी को दो अलग अलग भागों में बांटती है, दो बराबर भागों में बांटती है, और वो दोनों बराबर भाग जो हैं उनको एक को हम उत्तरी गोलार्ध, दूसरे को हम दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं। तो जब भी यहाँ से हम काउंट करते हैं, जब भी यहाँ से गणना की जाती है, तो या तो वो नॉर्थ अक्षांश के रूप में या साउथ अक्षांश के रूप में, या तो उत्तरी अक्षांश के रूप में या दक्षिणी अक्षांश के रूप में हम कैलकुलेट करते हैं, गणना करते हैं। लेकिन इसके विपरीत जब देशांतरों की बात आती है तो देशांतरों में जो सबसे प्रमुख याम्योत्तर होगी वो ये होगी, ठीक है, क्योंकि ये पृथ्वी को किसमें बांटेगी? पूर्वी गोलार्ध में। देखिए डायरेक्शन आपको पता है, इधर पूर्व होता है ईस्ट, इधर होता है पश्चिम, ठीक है, इधर पूर्व है, इधर पश्चिम है, इधर पूर्व है, इधर क्या है, पश्चिम है। अक्षांश जो थी, प्रधान अक्षांश रेखा जो थी, विषुवत वृत्त जो था पृथ्वी को उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में बांटता है। देशांतर जो होते हैं या प्रधान देशांतर रेखा जो होती है, जीरो डिग्री देशांतर रेखा जो है, जो ग्रीनविच वेधशाला से होकर के गुजरती है, वो पृथ्वी को पूर्वी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध में बांटती है। तो यहाँ पर जब भी हम कैलकुलेट करते हैं, गणना करते हैं, तो हम पूर्वी देशांतर और पश्चिमी देशांतर के रूप में गणना करते हैं। ये चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब यहाँ से समझिए कि यहाँ से हम जो गणना करते हैं 180 डिग्री पूर्व और 180 डिग्री पश्चिम तक गणना करते हैं। और एक प्रमुख पॉइंट ये है कि 180 डिग्री पूर्व और 180 डिग्री पश्चिम ये एक ही रेखा पर स्थित है, क्योंकि अक्षांश रेखाएं जो होती हैं वो पृथ्वी को अर्धवृत्त के रूप में जो है डिनोट करती हैं। उदाहरण के लिए असम में एक स्थान है धुबरी, ठीक है, असम में एक स्थान है धुबरी, ये जो है 26 डिग्री नॉर्थ अक्षांश और 90 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित है। 26 डिग्री नॉर्थ अक्षांश और 90 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित है। तो जहां पे भी नॉर्थ अक्षांश यानी जो भी 26 डिग्री नॉर्थ है ये वाला पॉइंट और 90 डिग्री पूर्वी देशांतर जो एक दूसरे को काटेंगे, एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, वो पार्टिकुलर पॉइंट क्या होगा, धुबरी होगा, ठीक है। फिर समझिए एक बार और समझते हैं कि असम में एक पॉइंट है धुबरी, एक स्थान है धुबरी, ये 26 डिग्री उत्तरी अक्षांश और 90 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित है, ठीक है। अब जहां पर 26 डिग्री मान, मैंने मान के चला ये है आपका 26 डिग्री नॉर्थ, ठीक है, 26 डिग्री नॉर्थ अक्षांश हो गया, और 90 डिग्री पूर्वी देशांतर मैंने ये मान लिया इस तरीके से, ये 90 डिग्री पूर्वी देशांतर है। तो 26 डिग्री नॉर्थ और 90 डिग्री पूर्वी देशांतर एक दूसरे को इस पॉइंट पर काट रहे हैं, तो ये पॉइंट क्या होगा, धुबरी होगा, ठीक है। तो कोई भी अक्षांश यानी कि भी किसी भी स्थान के जब हम कोऑर्डिनेट निकालते हैं, किसी भी स्थान की ग्लोब पर वास्तविक स्थिति या मैप पर वास्तविक स्थिति निकाली जाती है उसके अक्षांश और देशांतर को देखते हुए, तो उसके जो अक्षांश और देशांतर वाले पॉइंट हैं, जिस जगह पर एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, जिस जगह पर एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेंगे, जिस जगह पर एक दूसरे को काटेंगे, वो पॉइंट जो होगा वो उस स्थान की वास्तविक स्थिति होगा। ठीक है, उस पॉइंट को हम उस स्थान की वास्तविक स्थिति के रूप में देख सकते हैं। देशांतर और समय, सूर्य के द्वारा बनने वाली जो परछाई होती है दोपहर में सबसे छोटी होती है और जैसे ही सूर्योदय होता है यानी सूर्य उदय होता है मॉर्निंग के टाइम पे या शाम के समय में सूर्य अस्त होता है, उसके समय वो सबसे लंबी होती चली जाती है। ग्रीनविच के पूर्व में यानी जो प्रधान याम्योत्तर है ग्रीनविच, ग्रीनविच के पूर्व में स्थित स्थानों का समय पश्चिम के स्थानों से आगे होता है। ग्रीनविच के पूर्व में जितने भी स्थान होते हैं उनका समय पश्चिम के स्थानों से आगे होता है। जैसे आपने देखा होगा एक चीज कि पृथ्वी का जो सबसे पूर्वी बिंदु है और पृथ्वी का जो सबसे पश्चिमी बिंदु है, जैसे पश्चिमी बिंदु कच्छ के आसपास और पूर्वी बिंदु अरुणाचल में, ठीक है, तो पूर्वी पॉइंट जो है इंडिया का, उसका स्थान पश्चिमी बिंदु से आगे रहता है। और ये कारण क्या होता है इसका कि जिन देशों का या जिन स्थानों का पूर्व से पश्चिम विस्तार ज्यादा होता है, समझिए, जिन स्थानों का पूर्व से पश्चिम विस्तार ज्यादा होता है तो उनके समय में भिन्नता आ जाती है। और इसी भिन्नता से बचने के लिए हम क्या बनाते हैं, जो देश होते हैं उनमें टाइम जोन रखे जाते हैं। जैसे हमारा जो टाइम जोन है वो साढ़े बयासी डिग्री जो रेखा है नैनी या मिर्जापुर के आसपास से गुजरती है, इलाहाबाद के नैनी या कहीं कहीं पर इसको मिर्जापुर दिखाया जाता है, तो नैनी से जो रेखा गुजरती है उसको हम अपना जो है कह सकते हैं मानक समय मानते हैं। तो ग्रीनविच के पूर्व में जो भी स्थान होंगे उनका समय पश्चिम के स्थानों से आगे होता है। कारण क्या है? क्योंकि पृथ्वी अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। ग्रीनविच के पूर्व में जो भी स्थान होंगे उनका टाइम जो होगा पश्चिम के स्थानों से भिन्न होगा, या इसको हम कह सकते हैं आगे होगा, क्योंकि पृथ्वी जो है अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व घूमती है। अब इस पूरी क्रियाकलाप को समझते हैं। पृथ्वी 24 घंटे में अपने अक्ष पर कितने डिग्री घूमती है? 360 डिग्री, ठीक है। तो 60 मिनट में कितने या एक घंटे में कितने आ, कह सकते हैं डिग्री घूमेगी? 24 घंटे में जब 360 घूम रही है तो 24 से डिवाइड करो 360 को तो 15 डिग्री। 60 मिनट में 15 डिग्री घूम जाती है, यानी एक घंटे में 15 डिग्री जो है पृथ्वी घूम जाती है। तो 4 मिनट में कितना घूमेगी? एक डिग्री, ठीक है। यानी पृथ्वी को एक डिग्री रोटेट होने के लिए, एक डिग्री घूमने के लिए चार मिनट का समय लगता है। अब यहाँ से कैलकुलेशन देखें। अब मान लो ग्रीनविच में दोपहर के बज रहे हैं बारह, ठीक है। अब ग्रीनविच से हम पूर्व में देखें पंद्रह डिग्री, एक मान लीजिए, मतलब अभी मैंने इसको आपको एग्जाम्पल की सहायता से भी समझाऊंगा।
अभी नॉर्मल तरीके से समझने की कोशिश करें कि ग्रीनविच में दोपहर के बज रहे हैं बारह। अब ग्रीनविच के पूर्व में जो स्थान होगा, ठीक है, ग्रीनविच के पूर्व में कोई भी डिग्री पे आप ले लीजिए, जैसे मैंने मान लिया पंद्रह डिग्री पे, ठीक है, तो ग्रीनविच के पंद्रह डिग्री पूर्व में जो टाइम होगा वो कितना आगे होगा। अभी मैंने बताया पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है तो ग्रीनविच के पूर्व में जो स्थान होंगे उनका समय पश्चिम के स्थानों से जनरली आगे रहता है। कितना आगे रहता है, कैसे इसकी कैलकुलेशन करते हैं, वो मैंने आपको बताया। पृथ्वी एक डिग्री घूमने में कितना समय लेती है, चार मिनट, ठीक है। तो हम यहाँ पर अंतर कितने डिग्री पर निकाल लें, ग्रीनविच में दोपहर के बारह बज रहे हैं, ग्रीनविच से पंद्रह डिग्री पूर्व में कितना टाइम होगा, तो पंद्रह डिग्री का अंतर है ना ग्रीनविच में और जिस स्थान को हम कैलकुलेट कर रहे हैं उसमें पंद्रह डिग्री का अंतर है। एक डिग्री घूमने में चार मिनट का समय लगता है, पंद्रह डिग्री घूमने में कितना टाइम लगेगा, पंद्रह गुणा चार कर दीजिए साठ मिनट, यानी एक घंटा। यानी ग्रीनविच में जब दोपहर के बारह बज रहे हैं और ग्रीनविच के पूर्व में पंद्रह डिग्री पर जो भी पॉइंट होगा, जो भी स्थान होगा, उसका टाइम जो है वो ग्रीनविच से एक घंटा आगे होगा, ठीक है, एक घंटा आगे होगा। अब जैसे एक और चीज देखिए, आपने एक लाइन बार-बार जब भी आप Geography पढ़ते हैं तो आपने बार-बार एक लाइन पढ़ी होगी कि भारतीय मानक समय जो है, भारतीय मानक समय जो है वो ग्रीनविच मीन टाइम से साढ़े पांच घंटे आगे है। ग्रीनविच मीन टाइम से साढ़े पांच घंटे आगे है। अब ये साढ़े पांच घंटे आगे कैसे होता है, अब ये समझिए कि भारत का जो मानक समय है वो कितना है, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। अभी आपने समझा था हमने पंद्रह डिग्री पूर्वी देशांतर पर, पंद्रह डिग्री पूर्वी देशांतर पर समय की कैलकुलेशन करी थी, पंद्रह डिग्री ग्रीनविच से पंद्रह डिग्री, और हमारा जो मानक समय है वो ग्रीनविच से साढ़े बयासी डिग्री, ठीक है, समझ रहे हैं। हमारा जो मानक समय है वो ग्रीनविच के पूर्व में साढ़े बयासी डिग्री है, ग्रीनविच के पूर्व में साढ़े बयासी डिग्री है। अब यहां से आप इसको सीधा सा कैलकुलेट कर सकते हैं, साढ़े बयासी यानी बयासी पॉइंट पांच ये डिग्री है, ठीक है। एक डिग्री घूमने में, एक डिग्री रोटेट होने में पृथ्वी को टाइम लगता है चार मिनट। साढ़े बयासी डिग्री रोटेट होने में टाइम कितना लगेगा, चार से मल्टीप्लिकेशन करेंगे, चार से मल्टीप्लिकेशन करेंगे, चार पंजे बीस, हासिल लागी दो, चार दूनी आठ और दो दस, हासिल लागी एक, चार अट्ठे बत्तीस और एक तैतीस, तीन सौ तीस दशमलव जीरो, तीन सौ तीस मिनट लगेंगे पृथ्वी को, तीन सौ तीस मिनट लगेंगे। तीन सौ तीस मिनट के घंटे बनाइए, एक घंटे में साठ मिनट होती हैं, साठ पंजे तीन सौ, पांच घंटे ये सीधे सीधे हो गए और तीस मिनट बची, तो पांच घंटे तीस मिनट का मतलब क्या हुआ, साढ़े पांच घंटे। यहां से आप क्लियरली समझ पाए होंगे कि जो भारतीय मानक समय है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, वो ग्रीनविच मीन टाइम से, ग्रीनविच माध्य समय से साढ़े पांच घंटे आगे किस तरीके से है, ठीक है। ये चीज आपको बिल्कुल क्लियरली यहां से पता चल गई होगी। अब सवाल उठता है कि हम मानक समय मानते क्यों हैं, यानी भारत का एक मानक समय है ना साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। अब एक प्रश्न उठता है कि हम मानक समय मानते क्यों हैं। मानक समय मानने के पीछे भी यही रीजन है जो मैंने आपको बताया था, यानी जिन देशों का पूर्व से पश्चिम की ओर विस्तार थोड़ा सा ज्यादा होता है या अधिक होता है तो उनके वास्तविक समय में भिन्नता आ जाती है, मतलब पार्टिकुलर जो अलग-अलग पॉइंट होते हैं उनमें एक भिन्नता आ जाती है, टाइम आगे पीछे हो जाता है। अब जब टाइम आगे पीछे हो जाएगा तो बहुत सारी अव्यवस्थाएं फैल जाएंगी। अब मान के चलिए भारत में अलग-अलग स्थानों पर जो है आपकी घड़ी अलग-अलग समय बताए या आपको अलग-अलग स्थानों के हिसाब से आपकी घड़ी को अलग-अलग रूप से सेट करना पड़े तो कितनी समस्याएं हो जाएंगी। आपकी फ्लाइट छूट सकती है, आपकी ट्रेन छूट सकती है, ठीक है, क्योंकि आप अपने टाइम के हिसाब से चल रहे हैं और आप जा रहे हैं, मान लीजिए कि पूर्वोत्तर की तरफ जा रहे हैं या आप भारत के पूर्वी या ईस्टर्न पॉइंट की तरफ जा रहे हैं, वहाँ पर टाइम आगे है, ठीक है, आप यहाँ से चले, वहाँ टाइम पहले से ही आगे हो चुका है, आप सोच रहे हैं कि मैं एक घंटे में पहुँच जाऊँगा और वहाँ का टाइम ऑलरेडी एक घंटा आगे है। मान लीजिए आपको वहाँ से कोई ट्रेन पकड़नी है तो आप अपनी घड़ी के हिसाब से जा रहे हैं और वहाँ पहुँचे तो वहाँ का टाइम पहले ही आगे था तो ट्रेन वहाँ से निकल चुकी है। तो कहीं ना कहीं बहुत सारी असुविधाएं उत्पन्न हो जाएंगी, बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो है यहाँ से देखने को मिलेंगी। इसी वजह से क्या करते हैं, एक मानक समय मान लिया जाता है आ, कोई भी, जिससे कि बहुत सारी असुविधाएं जो उत्पन्न हो सकती हैं वो उत्पन्न ना हो, ठीक है। जैसे उदाहरण के तौर पर देखें, वैसे मैं आपको समझा ही चुका हूं लेकिन एक बार और समझ लीजिए। द्वारका जो गुजरात में है और डिब्रूगढ़ जो कि असम में पड़ता है, इसके स्थानीय समय में एक घंटा पैंतालीस मिनट का अंतर होगा। द्वारका आपका कहाँ पड़ता है? आप गुजरात, गुजरात आपका पश्चिमी पॉइंट है, यहाँ पर आपका लगभग गुजरात होगा, यहाँ पर डिब्रूगढ़ असम वगैरह जो है, ठीक है। तो द्वारका जो कि गुजरात में है और डिब्रूगढ़ जो कि असम में है, इनके स्थानीय समय में एक घंटा पैंतालीस मिनट का अंतर होगा, तो ये असुविधा हो जाएगी, ठीक है। वैसे मैंने बताया था बहुत सारी चीज़ों में असुविधा देखने को मिलेगी। तो इस असुविधा से बचने के लिए देश को बीचों बीच से गुजरने वाली एक याम्योत्तर के स्थानीय समय को पूरे देश का मानक समय माना जाता है, ठीक है। यानी कोई ऐसी पार्टिकुलर याम्योत्तर देखते हैं जो देश के बीचों बीच से होकर के गुजर रही है, और बीचों बीच से कैसे निकालेंगे, जैसे भारत का विस्तार देखें तो अड़सठ, मैं मतलब मैंने यहाँ पे पीछे के नहीं लिखे हैं, जनरली आपको आइडिया देने के लिए मैंने चीज़ों लिखा है। अड़सठ डिग्री पूर्वी देशांतर और सतानवे डिग्री, अड़सठ डिग्री सात मिनट होता है वैसे जनरली, और सतानवे डिग्री पच्चीस मिनट, ठीक है। ये भारत का जो है विस्तार है, ठीक है, देशांतरी विस्तार, अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से सतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। अब इसके बीचों बीच का समय अगर निकाला जाएगा, भाई ये सबसे पश्चिमी पॉइंट हो गया, ये सबसे पूर्वी पॉइंट हो गया इंडिया का। अब ये कौन कौन से देशांतर पर हैं ये देख लीजिए, इन दोनों को जोड़ो और इसका आधा कर दो तो साढ़े बयासी डिग्री निकल आएगा, ठीक है। इन दोनों को जोड़ेंगे और उसको आधा कर देंगे। भाई बीच का निकालने के लिए क्या करते हैं, दोनों को जोड़ते हैं, आधा करते हैं, और दोनों को जोड़ करके आधा करेंगे, ठीक है, तो क्या आएगा आपका साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर आएगा, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर आएगा। तो साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा को ही भारत का मानक समय मान लिया जाता है। क्यों माना जाता है, फिर दोबारा से समझिए कि भारत का जो पश्चिमी पॉइंट है या पूर्वी पॉइंट है, या फिर ऐसे कहें पॉइंट छोड़िए कि भारत के जो पूर्वी स्थान हैं उनका स्थान जनरली पश्चिमी, पूर्वी स्थान जो है उनका समय जनरली पश्चिमी स्थानों की अपेक्षा ज़्यादा रहता है। तो एक असुविधा उत्पन्न हो सकती है, उससे एक प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। उस प्रॉब्लम को होने से बचाने के लिए, उस प्रॉब्लम को जो है नेग्लेक्ट करने के लिए, वो समस्या पैदा ना हो, इसके लिए भारत के बीचों बीच से या किसी भी देश के बीचों बीच से होकर के गुजरने वाली जो एक याम्योत्तर होती है, उस पर जो टाइम हो रहा होता है उसी को हम उस देश का मानक समय मान लेते हैं। अब बिल्कुल मिड पॉइंट कैसे निकाला जाएगा भाई? मिड पॉइंट निकालने का सीधा तरीका है ना, पश्चिमी बिंदु पूर्वी बिंदु दोनों जिस देशांतर पर हैं उनको जोड़ो और आधा कर दो तो मिड वाला पॉइंट निकल आएगा। तो भारत का पूर्वी देशांतर अड़सठ डिग्री सात मिनट, पूर्वी देशांतर है सतानवे डिग्री पच्चीस मिनट और पश्चिमी देशांतर है अड़सठ डिग्री सात मिनट। दोनों को ऐड करेंगे, जोड़ेंगे, जोड़ करके आधा करेंगे तो साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर आपको मिल जाएगा। ये भारत का क्या हो जाएगा, मानक समय हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारत ग्रीनविच के पूर्व में साढ़े बयासी डिग्री पूर्व में स्थित है। साढ़े बयासी डिग्री ग्रीनविच से साढ़े बयासी डिग्री पूर्व में स्थित है। ये मैंने आपको पहले ही एक्सप्लेन कर चुका हूँ। और समय जो है वो ग्रीनविच से साढ़े पाँच घंटे आगे है भारत का, यानी लंदन में जब दो बज रहे होंगे, लंदन में दोपहर के जब दो बज रहे होंगे तो भारत में शाम के साढ़े सात बज रहे होंगे, साढ़े पाँच घंटे का अंतर है। जिन देशों का देशांतरीय विस्तार अधिक होता है, यानी पूर्व से पश्चिम की ओर जो विस्तार है वो अधिक होता है, वहाँ एक से अधिक मानक समय अपनाए गए हैं, एक से अधिक मानक समय। हालांकि भारत का पूर्व से पश्चिम विस्तार जो है वो ज्यादा नहीं है, क्योंकि भारत की आकृति भी देखें तो चतुष्कोणीय आकार की है, ठीक है, तो बहुत ज्यादा अंतर नहीं है, बहुत ज्यादा डिफरेंस इसमें नहीं है, जितनी यहाँ है इतनी यहाँ है, तो थोड़ा बहुत अंतर है। हालांकि दूरी अलग अलग है लेकिन थोड़ा बहुत अंतर, ज्यादा अंतर नहीं है, बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। लेकिन बहुत सारे ऐसे देश हैं जैसे कनाडा हो गया, रूस हो गया, ठीक है, यहाँ पर क्या है, इनका जो देशांतरी विस्तार है, पूर्व से पश्चिम की ओर जो विस्तार है वो बहुत ज़्यादा है। और जब बहुत ज़्यादा देशांतरी इनका विस्तार है तो यहाँ पर एक मानक समय से भी काम नहीं चलता, यहाँ पर कई कई जो है मानक समय अपनाए जाते हैं। उदाहरण के लिए अकेले रूस में, अकेले रूस में जो मानक समयों की संख्या है वो ग्यारह है। अकेले रूस में ग्यारह मानक समय अपनाए गए हैं असुविधा से बचने के लिए, ठीक है। तो ये चैप्टर था आपका ग्लोब, अक्षांश और देशांतर। एंड आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा, बहुत अच्छी तरीके से मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। अब अगले चैप्टर की तरफ चलते हैं, पृथ्वी की गतियां, ठीक है। पृथ्वी जनरली दो गतियां करती है, एक होती है घूर्णन गति और एक होती है परिक्रमण गति।
ठीक है, घूर्णन और परिक्रमण में अंतर क्या है? घूर्णन है, देखिए पृथ्वी जो है अपनी अक्ष पे भी घूमती है और सूर्य का चक्कर भी लगाती है। तो अपनी अक्ष पर घूमना, अक्ष पर घूमने का मतलब है आपने बचपन में लट्टू घुमाया है, ठीक है, लट्टू जिसको रस्सी से ऐसे करके बांध के ऐसे करके जमीन पर छोड़ते थे, वो होता था लट्टू। तो लट्टू होता है एक ही जगह पर स्थिर रहता है, मतलब एक अक्ष होती है उसकी जो सुई होती है उस पर टिका हुआ होता है और गोल गोल घूमता है, ठीक है, गोल गोल घूमता है। और जो गोल गोल घूमता है वो अपने अक्ष पर घूमता है। तो जो लट्टू घूम रहा है उसको क्या कहेंगे, वो परिक्रमण कर रहा है या घूर्णन कर रहा है? लट्टू जो घूम रहा है ना वो घूर्णन कर रहा है, क्योंकि वो अपने अक्ष पर घूम रहा है। तो पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना, अपने अक्ष पर पृथ्वी का घूमना ही क्या कहलाएगा, घूर्णन कहलाएगा, ठीक है। परिक्रमण का मतलब है पृथ्वी सूर्य का चक्कर काट रही है। पृथ्वी क्या कर रही है, सूर्य का चक्कर काट रही है। बीच में सूर्य है, ये सूर्य है और पृथ्वी इसका क्या काट रही है, चक्कर काट रही है। ये क्या है, परिक्रमण है, ठीक है। अब यहां पर एक पॉइंट और आप बिल्कुल समझें कि जब पृथ्वी सूर्य का परिक्रमण करती है, पृथ्वी जब सूर्य का क्या करती है, परिक्रमण करती है, तो परिक्रमण करते समय भी वह अपने अक्ष पर घूम रही होती है। पृथ्वी जब भी सूर्य का परिक्रमण करती है तो भी वह अपने अक्ष पर घूम रही होती है, ठीक है। तो घूर्णन और परिक्रमण की जो परिभाषा है या इसकी जनरल अंडरस्टैंडिंग है, आई होप आप समझ पाए होंगे। घूर्णन है पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना, परिक्रमण है पृथ्वी का सूर्य की परिक्रमा करना। पृथ्वी अपने अक्ष पर 24 घंटे में एक चक्कर लगा देती है। पृथ्वी अपनी अक्ष पर जब घूमती है, लट्टू की तरह जब घूमती है, एक ही एक्सिस पर जब घूम रही है, 24 घंटे में पूरा एक चक्कर लगा रही है। हमारा जो दिन होता है 24 घंटे का होता है, मतलब दिन रात मिला करके जो पूरा एक डे, वन डे बनता है वो 24 आवर्स का होता है। तो पृथ्वी की दैनिक गति के कारण ही, पृथ्वी की घूर्णन के कारण ही दिन रात होते हैं। दिन और रात का होना किसका कारण है? पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना। पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूमने की वजह से ही 24 घंटे में जो है पूरा चक्कर वो पृथ्वी अपने अक्ष पर लगाती है, और पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूमने से ही दिन और रात की जो क्रियाएं हैं वो होती हैं, ठीक है। परिक्रमण को देखें तो सूर्य की परिक्रमा पृथ्वी करती है तीन सौ पैंसठ सही एक बट्टे चार दिन में। तीन सौ पैंसठ सही एक बट्टे चार दिन में जो पृथ्वी है वो सूर्य का पूरा एक चक्कर लगा लेती है। हमारा जो वर्ष होता है वो तीन सौ पैंसठ दिन का हम उसको मान करके चलते हैं। आपने देखा होगा प्रत्येक चार साल बाद एक लीप वर्ष होता है जिसमें तीन सौ छियासठ दिन होते हैं। जनरली फरवरी का महीना जो होता है वो 28 दिन का होता है, लेकिन चौथे वर्ष फरवरी का जो महीना है वो 29 दिन का हो जाता है। चार साल बाद में फरवरी 29 की पड़ती है। वो एक दिन का क्या कैलकुलेशन है, वो एक दिन कैसे बढ़ जाता है, कैसे घट जाता है? क्योंकि सूर्य की परिक्रमा करने में पृथ्वी कितना समय लेती है, तीन सौ पैंसठ सही एक बट्टे चार दिन। हम वर्ष के दिनों की संख्या कितना मान करके चलते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन। सुविधा की दृष्टि से जो ऊपर वाला पार्ट है यानी तीन सौ पैंसठ दिन लगभग छह घंटे, तीन सौ पैंसठ दिन और लगभग छह घंटे पृथ्वी को सूर्य का चक्कर लगाने में लगते हैं। सुविधा की दृष्टि से हम उन छह घंटों को नेगलेक्ट कर देते हैं, हर साल उनको ऐड नहीं करते हैं ताकि हमें चीज़ों को समझने में दिक्कत ना हो। तीन सौ पैंसठ ही उसको कंसिडर करते हुए हम चलते हैं। तो छः घंटे, फिर अगली साल भी छः घंटे बढ़ेंगे, फिर अगली साल भी छः घंटे बढ़ेंगे, फिर अगली साल फिर छः घंटे बढ़ेंगे। तो चार साल बाद छः छः घंटे मिलाकर के चौबीस घंटे हो जाते हैं। तो चौबीस घंटे का क्या हो जाता है, एक दिन हो जाता है। तो चौथे वर्ष एक दिन बढ़ा दिया जाता है, एक साथ उसको बढ़ा देते हैं। इसी वजह से चौथे वर्ष में जो दिनों की संख्या है वर्ष में वो तीन सौ छियासठ हो जाती है और उसी वर्ष जो है फरवरी के महीने में वो एक दिन जोड़ दिया जाता है, उनतीस दिन कर दिया जाता है फरवरी का महीना। और उस वर्ष को, जिस वर्ष एक दिन बढ़ जाता है वर्ष के दिनों में, उसको हम लीप वर्ष के नाम से जानते हैं, लीप वर्ष के नाम से जानते हैं। तीन सौ छियासठ दिन होते हैं, जिसमें फरवरी जो है वो उनतीस दिन की होती है, ठीक है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूमने की वजह से होते हैं दिन रात। ऋतुएं जो है अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग ऋतुएं, अलग-अलग मौसम पाए जाते हैं। कभी सर्दी है, कभी गर्मी है, कभी बारिश है, ठीक है, <clears throat> कभी शरद है। तो ये जो मौसम होते हैं, सर्दी, गर्मी, जाड़ा, ये ऋतु परिवर्तन है। और ऋतु परिवर्तन का कारण क्या है? पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाना, ठीक है। आपसे पूछा जा सकता है दिन रात का होना किसकी वजह से होता है? पृथ्वी के घूर्णन की वजह से होता है। ऋतुओं में परिवर्तन किसकी वजह से होता है? पृथ्वी के सूर्य का चक्कर लगाने की वजह से, यानी परिक्रमण की वजह से ऋतु परिवर्तन होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम। पृथ्वी का अक्ष जो है वो एक काल्पनिक रेखा है। अभी हमने जब हम ग्लोब को डिस्कस कर रहे थे तब हमने देखा था पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है जो इसके कक्षीय सतह से साढ़े छियासठ डिग्री का कोण बनाती है। इसके कक्षीय सतह से साढ़े छियासठ डिग्री का कोण बनाती है। कक्षीय सतह से साढ़े छियासठ डिग्री कोण बनाने का मतलब क्या है, यहां पर मैं आपको समझा देता हूं, फिर आगे बढ़ो। ये जो इस तरीके से ये जो लाइन है ना, ये इसको क्यों खींचा जा रहा है? ये इस वजह से इसको खींचा जा रहा है ताकि आप ये समझ पाए पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है, ठीक है। पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। पृथ्वी का, पृथ्वी का जो अक्षीय झुकाव, ठीक है, दोनों में बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। अक्षीय झुकाव अलग चीज है, कक्षीय झुकाव अलग चीज है। पृथ्वी का जो अक्ष पर झुकाव है, ये अक्ष है ना पृथ्वी की, देखिए अक्ष है। अब यहां से चीजों को समझिएगा, ये काल्पनिक रेखा मैं खींच रहा हूं, ठीक है। अगर ये सीधी होती पृथ्वी इस तरीके से होती ना, सीधी होती तो ये अक्ष कहाँ पे होती, यहाँ पे होती। लेकिन पृथ्वी थोड़ी सी तिरछी है, झुकी हुई है, तो उसकी जो वास्तविक स्थिति होगी ये होगी। लेकिन वास्तव में पृथ्वी ऐसे झुकी हुई है, तो इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो साढ़े तेईस डिग्री है। ये अपनी अक्ष पर झुकाव हो गया, ये क्या हो गया, अपनी अक्ष पर झुकाव हो गया, ठीक है। और इसको 90 डिग्री से जब हम लेस करेंगे, 90 डिग्री में से इसको घटाएंगे तो जो वैल्यू निकल करके आएगी साढ़े छियासठ डिग्री, ये पृथ्वी का कक्षीय झुकाव हो गया, ठीक है। तो ये पृथ्वी के अक्षीय और कक्षीय झुकाव की जो दोनों पॉइंट हैं आपको याद रखेंगे। आपसे पूछा जाए पृथ्वी का अक्षीय झुकाव यानी अपने अक्ष पर पृथ्वी कितनी झुकी हुई है, साढ़े तेईस डिग्री, और कक्षीय झुकाव अपनी कक्षा में कितनी झुकी हुई है, ये साढ़े छियासठ डिग्री जो है इसका अंतर है, ठीक है। अब यहां से देखिए, वह समतल जो कक्ष के साथ बनाया जाता है, वह समतल जो कक्ष के साथ बनाया जाता है उसको हम कक्षीय समतल कहते हैं। वह समतल जो कक्ष के साथ बनाया जाता है उसको हम क्या कहते हैं, कक्षीय समतल कहते हैं। ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन और रात को विभाजित करता है उसको प्रदीप्ति वृत्त कहा जाता है, ठीक है, प्रदीप्ति वृत्त उसको कहा जाता है। प्रदीप्ति वृत्त को यहाँ पर आप देखिएगा, ये जो डायग्राम है, ये जो चित्र है, इससे आप समझिए घूर्णन के कारण पृथ्वी पर दिन और रात का होना। जैसे आप जानते हैं पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगा रही है, ये सूर्य हो गया, यहाँ पर सूर्य की रोशनी जा रही है। अब बताइए ये जो है पृथ्वी देखिए इस अक्ष पर झुकी हुई, ये झुकाव तो पृथ्वी का रहेगा, अपने अक्ष पर झुके होते हुए ही यह पृथ्वी का चक्कर लगा रही है। अब यहाँ से जो सूर्य का प्रकाश जाएगा, सूर्य का जो प्रकाश जाएगा, ठीक है, तो सीधी सी बात पृथ्वी के आधे भाग पर जाएगा, बैक वाले भाग पे नहीं जाएगा। जिस भाग पर सूर्य का प्रकाश गिरेगा, जिस भाग पर सूर्य की किरणें गिरेंगी, वहां पर क्या होगा, दिन होगा, उजाला होगा। और उसका जो विपरीत भाग है, पीछे का हिस्सा है, उस पर सूर्य की किरणें नहीं पहुंचेंगी, क्योंकि ये इसका पीछे वाला हिस्सा है। तो जहां पर सूर्य की किरणें पड़ रही हैं वो दिन होगा, उसी को हम कह लेंगे प्रदीप्ति वृत्त, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। और दूसरे वाले भाग पर क्या हो जाएगा, अंधेरा। यही पृथ्वी जब घूमते हुए, यही पृथ्वी जब घूमते हुए सूर्य के दूसरी साइड में पहुंचेगी, सूर्य तो स्थिर है, यही पृथ्वी घूमते हुए सूर्य के दूसरी साइड में पहुंचेगी, तो ये वाला भाग जो होगा ये सूर्य की किरण के सामने आ जाएगा। तो फिर इस वाले भाग पर जो है, अब जो जिसमें उजाला हो रहा है, जो येलो येलो आपको दिख रहा है, अब इस पर जो उजाला हो रहा है इस पर अंधेरा हो जाएगा और इस वाले पर क्या हो जाएगा, उजाला हो जाएगा। तो जिस भाग पर प्रकाश आपको दिखाई दे रहा है, जिस भाग पर उजाला है, वो प्रदीप्ति वृत्त कहलाता है। ये चीज आपको बहुत अच्छी तरीके से समझनी है, ठीक है। ये पृथ्वी की गतियां हैं, ये सूर्य है, ठीक है, ये पृथ्वी के ही प्रतिरूप हैं, अलग-अलग स्थानों पर इसकी स्थिति को दिखाने के लिए यहाँ पर ये प्रदर्शित किए गए हैं। तो मैं 21 जून से स्टार्ट करता हूँ कि जैसे पृथ्वी इस तरीके से, देखिए ये जो मार्ग दिखाया गया है ना, पृथ्वी के आ, कह सकते हैं चक्कर लगाने का जो मार्ग है, ये जो मार्ग दिखाया गया ये परवलय के आकार का होता है, ठीक है। तो ये पृथ्वी है। अब यहाँ से आपको मैं डायग्राम ना भी बनाऊं तब भी आप इसको आसानी से समझ सकते हैं कि देखिए सूर्य है, सूर्य की किरणें सीधी, ये पृथ्वी का झुकाव है, ठीक है। सूर्य की किरणें सीधी इस जगह पर पड़ रही हैं, तो एक जो है लाइन आपको दिखाई दे रही होगी थोड़ी डार्क और एक थोड़ा ब्लू कलर में दिखाई दे रही होगी। तो ये वाला हिस्सा है, ये सूर्य के प्रकाश से पूरी तरह से प्रकाशित होगा। अब इस प्रकाशित होने में आप यहाँ से देख पा रहे होंगे कि ऊपर वाला भाग जो है ये उत्तरी ध्रुव है, तो उत्तरी ध्रुव पर भी प्रकाश है, लेकिन दक्षिणी ध्रुव जो है इस पर प्रकाश नहीं है। तो 21 जून की जब अवधि होती है, 21 जून का जो दिन होता है, तो उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु होती है, क्योंकि सूर्य की किरणें जो है डायरेक्टली पूरे उत्तरी गोलार्ध को प्रकाशित करती हैं। तो उत्तरी गोलार्ध में क्या हो जाती है, ग्रीष्म ऋतु होती है 21 जून को। और दक्षिणी गोलार्ध में क्या होती है, शीत ऋतु होती है, क्योंकि देखिए आप यहाँ देख पा रहे होंगे दक्षिणी गोलार्ध में सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंच पा रहा है। इस अवस्था को हम उत्तर अयनांत कहते हैं। इस अवस्था को क्या कहते हैं हम, उत्तर अयनांत कहते हैं। 21 जून को ये होता है। 22 दिसंबर को 21 जून वाली स्थिति के बिल्कुल विपरीत स्थिति होती है। 21 जून को जो कंडीशन होती है ठीक उसके विपरीत कंडीशन 22 दिसंबर को होती है। यहाँ पर क्या होता है, सूर्य की किरणें जिस तरीके से यहाँ पे आएंगी, भाई पृथ्वी घूमते हुए इधर आएगी, तो यहाँ पे आप देखेंगे सूर्य की किरणें जब डायरेक्टली पृथ्वी पर पड़ेंगी तो उत्तरी ध्रुव जो होगा वहाँ पर जो है इसकी किरणें पहुँच नहीं पाती हैं। दक्षिणी ध्रुव पर सूर्य की किरणें पहुँचेंगी। दक्षिणी ध्रुव में जो है क्या होगी, ग्रीष्म ऋतु होगी, क्योंकि यहाँ पर डायरेक्टली सूर्य की किरणें पड़ेंगी। और उत्तरी ध्रुव में जो है सूर्य की किरणें पहुंच नहीं पाएंगी, वहां पर क्या रहेगा, ठंड रहेगी, शीत ऋतु रहेगी। तो ये बिल्कुल विपरीत स्थिति है। 21 जून को उत्तर अयनांत होता है, दक्षिणी गोलार्ध में शीत ऋतु होती है, उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु होती है। 22 दिसंबर को दक्षिणी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु होती है और उत्तरी गोलार्ध में शीत ऋतु होती है। और इस अवस्था को हम क्या कहते हैं, दक्षिण अयनांत। डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है कि उत्तरी अयनांत कब होता है और दक्षिणी अयनांत कब होता है, तो 21 जून और 22 सितंबर। अब 21 मार्च और 23 सितंबर को एक जैसी कंडीशंस होती हैं। 21 मार्च और 23 सितंबर को विषुव इसको कहा जाता है। यहाँ पर क्या होता है, सूर्य की किरणें डायरेक्ट जो है, डायरेक्टली जो है पृथ्वी पर पड़ती हैं। तो यहाँ से आप देखेंगे चीज़ों को, यहाँ से मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। ऋतुओं में परिवर्तन जो होता है वो सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की स्थिति जब बदलती जाती है उसके कारण ऋतुएं चेंज होती हैं। 21 जून को सूर्य जो है उत्तरी गोलार्ध की ओर झुका रहता है और सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर सीधी पड़ती हैं। विषुवत वृत्त के उत्तरी भाग में गर्मी का मौसम होता है, अभी मैंने आपको बताया था। और 21 जून को इन क्षेत्रों में सबसे लंबा दिन होता है, सबसे छोटी रात होती है। पृथ्वी की यह अवस्था उत्तरी अयनांत कहलाती है। बाकी आप डायग्राम से आप इसको समझ सकते हैं, ठीक है। 22 दिसंबर को दक्षिणी अयनांत होता है।
और जो स्थिति 21 सितंबर को होती है बिल्कुल उसके 21 जून को होती है, उसके बिल्कुल ठीक विपरीत वाली जो है स्थिति यहाँ पर देखने को मिलती है। 21 मार्च और 23 सितंबर को क्या होता है, 21 मार्च और 23 सितंबर को, इसको थोड़ा सा हटाया यार, 21 मार्च और 23 सितंबर को क्या होता है, उत्तरी गोलार्ध में बसंत होता है, दक्षिणी गोलार्ध में शरद होता है। ठीक है, उत्तरी गोलार्ध में वसंत होता है और दक्षिणी गोलार्ध में क्या होता है, शरद होता है। और 23 सितंबर को उत्तरी गोलार्ध में शरद होता है, दक्षिणी गोलार्ध में बसंत होता है। 21 मार्च और 23 सितंबर की जो स्थिति होती है इसको हम विषुव कहते हैं, विषुव। और विषुव को अगर अंग्रेजी में बोले हम तो इक्विनॉक्स, ठीक है, इक्विनॉक्स मतलब दिन और रात बराबर होते हैं। 21 मार्च और 23 सितंबर को दिन और रात की अवधि में कोई अंतर नहीं होता है, दिन और रात बराबर होते हैं। सूर्य की किरणें विषुवत रेखा पर सीधी पड़ती हैं और कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर झुका हुआ नहीं होता है 21 मार्च और 23 सितंबर को। ठीक है, तो ये हो गया आज का सेशन। आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा। आज हमने दो चैप्टर्स को डिस्कस किया, हमने आज अक्षांश और देशांतर को समझा, हमने आज पृथ्वी की गतियों को समझा, ठीक है, और ये चीज़ें आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेंगी। इसको बहुत अच्छी तरीके से आपको रिवाइज करते रहना है, चाहे तो आप इसके नोट्स भी बना सकते हैं, चाहे वनडे एग्जाम हो या कोई भी स्टेट पीसीएस का एग्जाम हो, सभी के लिए जो है NCERT कितनी महत्वपूर्ण है इसके बारे में मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। आप सभी जानते हैं कि NCERT का स्टेटस क्या रहता है एग्जाम्स में। बहुत सारे एग्जाम, बहुत सारे एग्जाम्स में डायरेक्टली ही क्वेश्चंस NCERT से पूछ लिए जाते हैं, तो NCERT पर पकड़ आपकी बहुत अच्छी तरीके से होनी चाहिए। आ, बीच में थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो गया था, घर में कैजुअलिटी हो गई थी, स्वर्गवास हो गया था, तो इस वजह से जो है थोड़ी सी बीच में डिस्टर्बेंस रहा, मुझे भी दिक्कत हुई और मैं आई होप आपको भी दिक्कत हुई होगी बहुत ज़्यादा। लेकिन अब समस्याएं हैं जीवन में आ जाती हैं तो उनको हैंडल भी करना पड़ता है, तो धीरे-धीरे हम चीज़ों को फिर दोबारा से मैनेज करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, बाकी दो और तीन चैप्टर आज हमने कर लिए हैं, तीन और चार चैप्टर जो है, चार और पाँच चैप्टर नंबर चार और चैप्टर नंबर पाँच को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। जल्दी से जल्दी जो है इस Geography को ख़त्म करने के बाद में NCERT की जो और भी सब्जेक्ट्स हैं उनको हम कवर करने का प्रयास करेंगे। ठीक है, मिलते हैं आपसे फिर एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।